हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ momos की recipe शेयर करने वाली हूँ। फिर चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाना है। तो हमने यहाँ पे 200 ग्राम मैदा ले लिया है एक बाउल में और अब इसमें हम गुनगुना पानी डाल के इसको गूँथ लेंगे बिल्कुल आटा की तरह। तो लीजिए आटा गूँथ के हमारा तैयार हो चुका है और अब इसको हम रख देते हैं 10 से 15 मिनट तक रेस्ट होने के लिए। और जब तक ये रेस्ट होता है तब तक हम अगला प्रोसेस कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे सोयाबीन को गुनगुने पानी में भिगो के 10 मिनट पहले रख लिया था और इसको हमने अच्छे से साफ़ करके इसमें का पानी निचोड़ के ले लिया है और इसको हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है और अब इसको हम पीस लेंगे। तो लीजिए हमने इसे पीस के तैयार कर लिया है और अब इसको हम एक दूसरे मिक्सिंग बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो हमने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम चलते हैं गैस की तरफ़। तो हमने पैन गरम कर लिया है और हमने इसमें डाल लिया है तीन से चार चम्मच सरसों का तेल और ये है लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो इसको हम अच्छे से भून लेते हैं और ये हो गई कुटी हुई अदरक और ये हो गई एक बारीक कटी हुई प्याज। तो इसको हम हल्का सा सौता कर लेते हैं। इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा इसको भूनना है। तो लीजिए हमने इसे भून लिया है और अब इसमें हम डालेंगे पिसी हुई सोयाबीन को और इसको भी हम इसी में डाल के अच्छे से मिला देंगे, चला देंगे, अच्छे से इसको भून लेंगे। और ये हो गई नमक, तो नमक हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हम सूप और चटनी भी बनाने वाले हैं। तो सूप और चटनी की recipe मैं आपके साथ अभी शेयर नहीं कर सकती, इसको मैं बाद में शेयर करूँगी। तो लीजिए यहाँ पे हमारा आटा भी सेट हो चुका है अच्छे से और इसको हम अच्छे से फिर से मसल लेते हैं। और अब इसको हम दो भागों में कट कर लेंगे। तो हमने दो भागों में कट कर लिया है और एक को हम रख देंगे साइड में और इसमें से हम छोटी-छोटी लोइयाँ कट कर लेंगे, बिल्कुल नींबू के आकार इतना। और अगर आप सूप और चटनी की recipe मिस नहीं करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो लीजिए हमने लोइयों को कट कर लिया है और इसको हमने रख दिया है साइड में। और एक लोई लेके हम बेलन से इस तरीके से बेल लेंगे। तो ना ही ज़्यादा पतला बेलना है और ना ही मोटा बेलना है, बिल्कुल मीडियम साइज़ का इसको बेल के तैयार करना है। तो अब इसमें हम डालेंगे स्टफिंग को। तो हमने स्टफिंग को डाल लिया है और अब हम किनारों पे लगाएंगे हल्का हल्का पानी और पानी लगाने से ये अच्छे से चिपक जाएगा, पैक हो जाएगा।
तो लीजिए, हमने पानी लगा लिया है और हाथों से इस प्रकार से इसको मोड़ना है। तो हम इसका गोल शेप देंगे, आप कोई भी शेप दे सकते हैं, लंबा भी इसका शेप दे सकते हैं। और इसी प्रोसेस से सभी लोइयों को हम बेल के तैयार कर लेंगे और इसमें स्टफिंग को भर देंगे। और फ्रेंड्स, मोमो सबको पसंद आता है, बच्चों से लेके बड़ों तक। और इसे आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा, इसे बना के ज़रूर सर्व करिएगा। तो हमने एक मोमो बना के तैयार कर लिया और इसी प्रोसेस से सबको बना के तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए, हमने सबको बना के तैयार कर लिया है और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे पानी हमने गरम कर लिया है और इस पर हम रखेंगे जालीदार थाली और इसमें हम तेल लगा के इस तरीके से इसको ग्रीस कर लेंगे। और ग्रीस कर लेने के बाद सभी momos को हम इसी में रख के 10 से 15 मिनट तक इसको हम पका लेंगे। तो हमने मोमो को ढक दिया है। तो लीजिए, momos बनके हमारा रेडी है और अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए। और आप देख सकते हैं कि हमने पहले से चटनी और सूप भी बना के तैयार कर लिया है। तो इसकी रेसिपी मैं आपके साथ नेक्स्ट टाइम में शेयर करूँगी। तो ये वीडियो आपको अगर पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends and take care.